Hello friends, welcome back to my channel Poonam ninety. Friends, आज की वीडियो में जानेंगे कि गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान होली कैसे मनानी है, ग्रहण की सही टाइमिंग क्या होगी और ग्रहण के दौरान आपको कौन से नियम मानने हैं। फ्रेंड्स, इस साल दो हज़ार चौबीस में चार ग्रहण लगने वाले हैं, जिनमें से दो चंद्र ग्रहण हैं और दो सूर्य ग्रहण हैं। साल का पहला ग्रहण जो कि चंद्र ग्रहण होगा, हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन मास की पूर्णिमा तिथि यानी पच्चीस मार्च दो हज़ार चौबीस को सोमवार के दिन हिंदुओं के प्रमुख त्योहार होली पर लगने जा रहा है। गर्भवती महिलाएं ग्रहण का नाम सुनते ही डर जाती हैं। ऐसे में महिलाएं गर्भस्थ शिशु को लेकर टेंशन में आ जाती हैं। ऐसे में उनके मन में कई सवाल आते हैं, जैसे कि ग्रहण पर क्या नियम पालन करें, होली कैसे मनाएं, ग्रहण के दौरान होली मनाते समय क्या सावधानी रखें, पूजा कब करें, सूतक का समय क्या है, भारत में सूतक मान्य होगा या नहीं, ग्रहण कब से कब तक रहेगा, ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं। तो आपके इन्हीं सारे सवालों के जवाब आगे वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं कि विज्ञान के अनुसार चंद्र ग्रहण क्या है। जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाती है तो चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ती है और वह दिखाई नहीं देता। इसी स्थिति को चंद्र ग्रहण कहते हैं। विज्ञान के अनुसार ग्रहण पूरी तरह से खगोलीय घटना है। ग्रहण प्रकृति में आंतरिक बदलाव के लिए होता है। जिस तरह से हम सबके जीवन में कुछ न कुछ बदलाव होते रहते हैं, उसी प्रकार सदैव क्रियाशील ब्रह्मांड में भी परिवर्तन होते रहते हैं। इस सब के फलस्वरूप ब्रह्मांड में कोई भी बुरी शक्ति नहीं है जो कि गर्भवती महिलाओं पर बुरा असर करती है, खासकर तब जब आप भगवान की सर्वोच्च कृति मानव रूप को इस दुनिया में लाने जा रही हैं। इस सब के बावजूद ज्योतिष और धार्मिक शास्त्रों में गर्भवती महिलाओं के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। साथ ही हमारे बड़े बूढ़े बुजुर्ग भी उन नियमों को मानने की सलाह देते हैं। ऐसे में गर्भवती महिलाएं अपनी चिंताओं को दूर कर अपने बुजुर्ग और अपनी संतुष्टि के लिए कुछ नियमों का ध्यान रखें। पच्चीस मार्च दो हज़ार चौबीस को लगने वाला यह चंद्र ग्रहण भारतीय समयानुसार सुबह दस बजकर तेईस मिनट से शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। ये भारत का चंद्रमा उदय होने का समय नहीं है, इसीलिए भारत में ग्रहण का सीधा प्रभाव भी नहीं पड़ेगा।
यह ग्रहण Italy, Germany, France, Belgium, Holland, Switzerland, दक्षिणी नॉर्वे, उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका, जापान, रूस के पूर्वी भाग, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड में दिखाई देगा। इसलिए भारत में ग्रहण और सूतक काल के नियम मान्य नहीं होंगे। इसलिए भारतीय महिलाएं निश्चिंत रहें और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। गर्भवती महिलाएं इस समय ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षा की दृष्टि से बाहर न निकलें और जितना हो सके ग्रहण के दौरान मंत्रोच्चारण करें और ग्रहण शुरू होने से पहले अपने गर्भ पर तुलसी, चंदन या गेरू का लेप लगा लें। अब बात कर लेते हैं होली के दौरान आपको क्या सावधानी रखनी है। होली यानी ग्रहण के समय आपको घर के अंदर रहकर ही होली मनानी है। आपको मिठाई या तली भुनी मसालेदार चीज़ों की जगह हेल्दी फूड का सेवन करना है। अपने घर के फर्श को सूखा रखें, गीले कलरों से होली ना खेलें, नहीं तो आप फिसल सकती हैं और आपको चोट लग सकती है। आप अबीर और गुलाल जैसे सूखे रंगों से होली खेल सकती हैं। अगर फ्रेंड्स आपके मन में ग्रहण या होली से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.